हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel daily updates engineering में। दोस्तों, हर साल Coal Indialimited के कर्मचारियों को दशहरे के टाइम पर बोनस मिलता है। इस साल भी जो है दशहरा बहुत ही नज़दीक आ चुका है, तो दोस्तों बोनस को लेकर मांग भी बहुत तेज़ हो चुकी है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसको लेकर जो है मीटिंग होने वाली है। इसी को लेकर आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या Coal Indialimited का जो मैनेजमेंट है वो एक लाख रुपए तक बोनस दे सकता है, कितनी आखिर मांग की गई है हमारे मजदूर यूनियन के द्वारा। दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बड़ी इन्फॉर्मेशन ये देना चाहता हूँ कि हमने जो है मेटल की कोचिंग कल से स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके लिए आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। First class and second class metal वालों के लिए जो है ऑनलाइन क्लास लगेगी जूम एप्लीकेशन के माध्यम से। इसके अलावा अगर आप लोग mining Sardar, overman, surveyor, first class, second class, coal या मेटल किसी से भी तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पास आप लोगों के लिए कोचिंग अवेलेबल है। मुझसे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर आप लोगों के सामने शो हो रहा है। दोस्तों, सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि सभी के लिए अब नोट्स जो है हमारे इंग्लिश में भी अवेलेबल हो जाएंगे। जो पीडीएफ जो नोट्स हम लोग हिंदी में देते थे अब आप लोगों को इंग्लिश में मिलेंगे। इसके लिए आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास के लिए नोट्स अवेलेबल हैं, एम सी क्यू अवेलेबल है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पिछले साल मिला था अड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये का बोनस। इस बार जो है कितना बढ़कर मिलेगा, इसी को लेकर जो है सभी लोगों की नज़र दिल्ली की बैठक पर थमी हुई है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इस बैठक में जो है Coal Indialimited का मैनेजमेंट, सभी जो ट्रेड यूनियन है, जो रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियन है, इनके हेड शामिल होते हैं और अपना जो है कोल मंत्रालय की तरफ से भी लोग शामिल होते हैं। कोल इंडिया व सिंगरेनी कॉलेज कंपनी लिमिटेड को मिलाकर दो लाख अस्सी हज़ार ऐसे कर्मी हैं जिनको इस वर्ष बोनस मिलना है। यह जो बैठक है छह अक्टूबर को दिल्ली में होगी। बैठक को लेकर जो है मैनेजमेंट ने यूनियन प्रतिनिधियों को भी जो है अपना तिथि तय करने को लेकर सूचना दी है। गत वर्ष जो है कोयला कामगारों को अड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये का बोनस मिला था। इस साल जितने भी हमारे मजदूर संगठन हैं इनकी मांग है कि अपना जो है इस बार एक लाख रुपए तक हमको बोनस लेना है। इस बार इससे भी बढ़कर जो है बोनस मिले। इसी को लेकर जो है हमारे सारे श्रमिक संगठन जिसमें कि एटक, H M S, B M S और सी टू के प्रतिनिधि आपस में राय विचार करने में लगे हैं। कोल इंडिया की स्थिति भी बेहतर है। शेयरधारकों को जो है अपना इक्कीस सौ करोड़ रुपए का लाभांश दिया गया है। यानी कि Coal Indialimited में जितने भी लोगों के शेयर लगे हुए हैं उसमें जो है अपना दो हज़ार एक सौ करोड़ रुपए का उनको भी लाभ दिया गया है। तो उम्मीद की जा रही है कि इस बार जो है अच्छा खासा बढ़कर बोनस मिलने की संभावना है। दो हज़ार बीस इक्कीस में कोल इंडिया को अठारह हज़ार नौ करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ, जो कि अपना दो हज़ार उन्नीस बीस से अधिक है। कोल इंडिया के डी पी विनय रंजन ने कहा कि बोनस को लेकर जो है समय रहते स्टैंडर्डाइजेशन कमेटी की बैठक बुलाने को लेकर कार्मिक विभाग को दिशा निर्देश कोल इंडिया चेयरमैन से संकेत मिलने के बाद दिया गया है। Coal Indialimited के चेयरमैन की अध्यक्षता में होने की संभावना है। इसमें जो है जे बी सी सी आई का प्रतिनिधित्व करने वाले चार ट्रेड यूनियन इनके जो हेड है वो शामिल होंगे। इसमें Coal Indialimited का मैनेजमेंट शामिल होगा, डायरेक्टर टेक्निकल शामिल होंगे। इसमें जो है Coal Indialimited के चेयरमैन प्रमोद अग्रवाल शामिल होंगे। इसके अलावा जो है सरकार की तरफ से भी लोग शामिल होंगे। कोल इंडिया ने जो है अपना गत वर्ष लगभग सत्रह सौ करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए थे। किसमें दोस्तों? बोनस में। मैं आप लोगों को बता दूं कि पिछले वर्ष जो है अपना पिछले वर्ष के मुकाबले इस साल जो है six point five percent bonus जो है अधिक मिलने की आशा उम्मीद लगाई जा रही है। कहा जा रहा है कि श्रम संगठन इस बार बोनस की मांग जो है एक लाख रुपए से शुरू करेंगे। वैसे जो है अपना स्थिति लग रही है और उससे साफ लग रहा है कि बोनस की राशि जो है लगभग पचहत्तर हज़ार रुपये तक दी जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, लगभग जो है सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक दी जा सकती है, पचहत्तर हज़ार या फिर उससे नीचे रहेगी। कई लोगों का कहना है कि बहत्तर हज़ार पाँच सौ, कई लोगों का कहना है कि सत्तर हज़ार पाँच सौ पर ख़त्म कर देगी कोल इंडिया। पर दोस्तों ये जो बैठक है छह अक्टूबर को होगी और छह अक्टूबर के बाद जो है ये पूरा क्लियर हो जाएगा कि इस वर्ष जो है Coal Indialimited के कर्मचारियों को कितना बोनस दिया जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friend, thanks for watching this video.